हेलो साथियों, तो कैसे हैं आप सभी साथी? साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है और आप लोग न्यूज में भी आजकल देख पा रहे होंगे कि भारत का एक प्रमुख पूर्वोत्तर राज्य है north eastern state Manipur. Manipur में एक पिछले कुछ दिनों से बहुत ज्यादा हिंसात्मक गतिविधियां दो समुदायों के मध्य हो रही हैं। आखिर वो किस कारण से हो रही हैं जिसकी वजह से बहुत ज्यादा सरकारी जान माल का दोनों तरीके का हानि आपके पूरे मणिपुर स्टेट को एवं भारत सरकार एवं भारत के पूरे राजकोष पर भी उसका प्रभाव कहीं ना कहीं पड़ रहा है। तो आज इस पूरी मणिपुर, इस पूरे हिंसा के पीछे आखिर क्या वजह है, किस कारण से वहां साथियों ये घटनाएं घटनी स्टार्ट हुई हैं, तो आज मैं आप लोगों के सामने जो आया हूं इस पूरे घटनाक्रम को समझाने के लिए, आपको बताने के लिए कि आखिर क्या कारण है और क्या इसके पीछे कारण है, तो इन्हीं सब चीजों को समझाने के लिए। तो साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, बात कर रहे हैं किसकी, मणिपुर की। और साथियों ये आपको दिख रहा होगा एक मैप आपका जो भारत के, इसमें जो मैंने लाइटनिंग एयर में जो डाले हुए हैं वो आपके भारत के मेन मुख्य पूर्वोत्तर राज्य साथियों जो आपके ये वाले आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना, जिसमें बेटा हम कहां से बात करें, यहां से देखिएगा अरुणाचल से शुरू करें भाई, ये वाला जो बाउंड्री है ये आपके बच्चे भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में गिने जाने वाले प्रमुख राज्य, जिनको बच्चे भारतीय ज्योग्राफी की लैंग्वेज में या भारतीय कॉन्टेक्स्ट में इनको हम सेवन सिस्टर के नाम से जानते हैं। किस नाम से? सेवन सिस्टर। और इसमें भारत के सात प्रमुख राज्य जिनको पूर्वोत्तर राज्य कहा जाता है, यही साथियों सेवन सिस्टर्स के नाम से जाने जाते हैं, जिसमें अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और ये बेटा आपका असम, ठीक है ना। तो इन सात राज्यों को मिलाकर के ही आपका सेवन सिस्टर कहा जाता है। और इन्हीं सेवन सिस्टर्स में साथियों जिसके बारे में मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं वो है साथियों आपका मणिपुर राज्य, जिसके ऊपर आपका प्रमुख आपका विवाद छिड़ा हुआ है। अब हम यहां पर मणिपुर की भौगोलिक स्थिति देखें कि ये कहां स्थित है। साथियों देखिएगा, इसके उत्तर में नागालैंड आपका पूरी तरीके से बसा हुआ, इसकी आपके बच्चे ईस्टर्न बाउंड्री पूरी किसके साथ मिलती है, म्यांमार देश के साथ मिलती है। इसके साथ ही ये आपकी सदर्न बाउंड्री हम कह सकते हैं मिजोरम के साथ मिल रही है, और इसकी ये पूरी वेस्टर्न जो बाउंड्री है असम के साथ आपकी मिलती है साथियों। तो इस तरीके से मणिपुर आपका हम कह सकते हैं नागालैंड, म्यांमार, मिजोरम और असम के चारों तरफ आपका घिरा हुआ बीच में एक पहाड़ी क्षेत्र है। तो यहीं पर साथियों आपका यह विवाद आपका गहराया गया है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने अपनी जान भी गंवानी पड़ी है। तो आखिर क्या है इस पूरे घटनाक्रम के पीछे, तो ये मैं आपको पूरा आसान भाषा में समझाने वाला हूं। तो देखिएगा साथियों, आखिर विवाद की वजह क्या है? तो विवाद की वजह है साथियों, Manipur की जो जातीय समुदाय है, जो Manipur के समुदाय है, कम्युनिटी है, जो सोसाइटी है, उसका जो आपका भौगोलिक असमान वितरण प्लस के सामाजिक असमान वितरण, ये दोनों आपके उसके मुख्य कारण आपके माने गए हैं। और अभी जो हाल की जो घटनाक्रम हुआ है उसमें साथियों एक समुदाय जिसका नाम है Meitei समुदाय, इसके द्वारा एसटी दर्जे की मांग, यानी कि एसटी बच्चे हम क्या कहते हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स, यानी कि अनुसूचित जनजाति दर्जे की मांग करने के कारण ये आपकी हिंसा होनी स्टार्ट हुई है। शेड्यूल्ड ट्राइब का मतलब क्या होता है? अनुसूचित जनजाति की हम बात करते हैं बच्चे, किसकी? अनुसूचित जनजाति। जब Meitei समुदाय ने मांग करी, और हुआ यह है साथियों कि अभी हाल ही में जो Manipur का हाईकोर्ट है, उस Manipur हाईकोर्ट ने अपना एक निर्णय दिया है और उस निर्णय में Meitei समुदाय को एसटी में शामिल करने की मांग को स्वीकार किया है और केंद्र सरकार को कहा है कि जी आप अपने सुविधा अनुसार जब आपको उपयुक्त लगे, जो आप सुविधा रूप में कर सकते हो, तो उसके अनुसार Meitei समुदाय को एसटी यानी कि शेड्यूल ट्राइब में शामिल कर लिया जाए। तो जब Meitei को परमिशन मिली तो साथियों जो Manipur की अन्य जनजातियां हैं, यानी कि जो पहले से वहां एसटी जाति में आपके शामिल हैं, लगभग लगभग कुल 34 ऐसी एसटी है साथियों जिन्होंने Meitei समुदाय को ये इस एसटी में शामिल करने का विरोध किया है। और कहीं ना कहीं फिर टकराव हुआ है किसके बीच में, तो Manipur की जो अन्य 34 जनजातियां हैं यानी कि अन्य शेड्यूल ट्राइब्स हैं, और साथ के साथ जो Manipur की Meitei समुदाय, इनके बीच में कहीं ना कहीं सांप्रदायिक तनाव आपका बढ़ा और इसी को लेकर के बच्चे बहुत ज्यादा नुकसान आपका Manipur में हमें आजकल के समय देखने को मिल रहा है। अब आखिर क्या कारण है, क्या ऐसा कारण है कि ये जो अन्य शेड्यूल ट्राइब्स हैं वो Meitei को मना कर रहे हैं कि जी इनको एसटी में शामिल मत करिएगा, और Meitei समुदाय आखिर क्यों मांग कर रहा है एसटी में शामिल होने के लिए? इन्हीं सब चीजों पर अब मैं आप लोगों के सामने बेटा सारी चीजें रखने वाला हूं, ठीक है। चलिएगा देखिएगा मैप के माध्यम से हम समझेंगे कि पूरी कंडीशन आपकी क्या है। यह है साथियों मैप ऑफ Manipur. जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि Manipur के मैप की जब हम बात करते हैं तो इधर तो ये पूरी तरीके से आपका कौन सा है, म्यांमार बसा हुआ है पूरी तरीके से, ठीक है ना। ये आपका मिजोरम जो हमने बात करी, ये पूरा असम बच्चे, और ये आपका पूरा नागालैंड, ठीक है ना। अब इसमें आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन एक चीज को मैं आपको यहां करूंगा, ये देखिएगा, ये एक आपको दिख रहा है, ये है साथियों इंफाल, जो Manipur राज्य की राजधानी है। क्या है? Manipur की राजधानी जो है वो यहां पड़ती है। या साथियों मैं आपको बात कर दूं कि मैं एक गोला सा आपको ऐसे खींच दूं इस पूरे एरिया में बच्चे, ठीक है ना, तो सारा झगड़ा इस गोले से के ऊपर आप मानिएगा। ये गोला क्या है, यानी कि जब हम Manipur की भौगोलिक स्थिति की बात करते हैं तो जो Manipur और इसके आसपास का ये जो बहुत ज्यादा डेंस एरिया है, जो बसा हुआ एरिया है साथियों, इसको कहा जाता है साथियों आपकी Manipur वैली।
क्या कहते हैं इसको? इसी को हम कहते हैं साथियों Manipur वैली यानी कि घाटी क्षेत्र बच्चे, वैली एरिया यानी कि घाटी क्षेत्र। और साथियों इसके अलावा जितना भी Manipur आपको दिखाई दे रहा है, जितने भी ये बड़े बड़े जिले जो आपको ये दिखाई दे रहे हैं, ये पूरा रेस्ट एरिया आपका कहलाता है Manipur हिल एरिया यानी कि Manipur पहाड़ी क्षेत्र साथियों। अब इनमें इतनी असमानताएं हैं इनकी संख्या के लिहाज से, इनकी जो राज्य में स्थिति है उसके लिहाज से, इनकी बच्चे रिचेस्ट के अनुसार, तो यहां पर बहुत ज्यादा आपका डिसिमिलरिटी या असमानताएं हैं, जिसके कारण एक ये प्रमुख आपका वो बना हुआ है साथियों। क्या ये असमानताएं का कारण आपका बना हुआ है साथियों, ठीक है। चलिएगा, तो अब ये आपका बच्चे क्या कहला रहा है, Manipur वैली यानी कि घाटी क्षेत्र है, और बाकी के जितना भी ये एरिया है ये साथियों आपका क्या कहलाता है, हिल एरिया कहलाता है। अब इसमें इतनी असमानताएं क्यों हैं कि इनके ऊपर ये विरोध किया जा रहा है, तो इसके बारे में साथियों एक एक छोटा छोटा पॉइंट, एक एक आपको बड़ा बड़ा पॉइंट बिल्कुल आसान भाषा में मैं आप लोगों को समझाने वाला हूं, ठीक है। चलिएगा, देखिएगा ये वही मैप आपका जो बना हुआ था उसको बस मैंने ऐसे भौगोलिक क्षेत्र में आपको दिखाया है। तो साथियों ये जो जिसको मैंने आपको राउंड राउंड सा बना करके दिखाया था, अगर हम बात करें साथियों यही वो एरिया है जिसे हम क्या कह रहे हैं, वैली एरिया यानी कि घाटी क्षेत्र साथियों, ठीक है ना। और ये जितना भी आपको रेस्ट एरिया आपको दिखाई दिया, चाहे बेटा ये है यहां से यहां तक का, चाहे यहां से यहां तक का, चाहे यहां से यहां तक का, इसे साथियों हमने कहा है Manipur hill area, Manipur hill area यानी कि Manipur पहाड़ी क्षेत्र बच्चे, ठीक है ना। ये आपका मेन कारण है, क्योंकि Manipur की जितनी भी आबादी है, जितनी भी पॉपुलेशन है, जितनी भी विधानसभा में सीटें हैं, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, लेजिस्लेटिव असेंबली जितनी भी हैं, जितने भी Manipur के प्रमुख प्रमुख इंस्टीट्यूशन हैं, जितने भी प्रमुख इंडस्ट्री हैं, जितने भी बेटा आपके हैं, वो सारे आपके काम कर रहे हैं इस वाले घाटी क्षेत्र में। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि साथियों Manipur का जो सेंट्रल वैली एरिया है ये वेल डेवलप्ड है Manipur के और हिसाब के अनुसार, ठीक है ना। अब देखिएगा आपको पॉइंट टू पॉइंट मैं आपको समझाने वाला हूं कि क्या कारण है साथियों। देखिएगा यहां कुछ फैक्ट लिखे हुए हैं साथियों Meitei समुदाय से संबंधित या आपके किसी और से संबंधित। देखिएगा कि घाटी क्षेत्र में Manipur के भूभाग का लगभग 10% आपका हिस्सा है साथियों, यानी कि ये जो एरिया है ये पूरे Manipur के क्षेत्रफल का मात्र कितना है, 10% है। बाकी जो ये आपको ब्राउन ब्राउन कलर में आपको दिखाई दे रहा, थोड़े ग्रे कलर में जो दिखाई दे रहा, ये पूरे Manipur का लगभग कितना हिस्सा है, 90%, ठीक है। आगे देखिएगा राज्य की आबादी का लगभग 65% यानी कि 65% आपका साथियों कहां पर है, इस हिल एरिया में टोटल पॉपुलेशन है। तो हम ये कह सकते हैं साथियों कि जो ये एरिया आपको दिखाई दे रहा है ये 90 परसेंट में इसमें देश राज्य की कुल 35 परसेंट पॉपुलेशन रही। अब तो सबसे पहले तो डिसिमिलरिटी यही कि जिस एरिया के पास एरिया उस राज्य का 90 परसेंट है, वहाँ पर पॉपुलेशन है मात्र 35 परसेंट, और जहाँ साथियों आपकी देश राज्य का कुल एरिया 10 परसेंट है, वहाँ पर उस राज्य की पॉपुलेशन निवास कर रही है साथियों 65 परसेंट के आसपास। तो ये क्या हो जाता है, पूरी तरीके से डेमोग्राफिकल डिसिमिलरिटी है, यानी कि जनसांख्यिकी असमानता है। अब ऐसा क्यों हुआ होगा? क्योंकि आप लोगों को पता है भाई जहाँ ज्यादा विकास होगा, जहाँ ज्यादा डेवलपमेंट होगा, वहाँ लोग आपका ज्यादा मूव करेंगे, ज्यादा लोग निवास करना स्टार्ट करेंगे। और जहाँ आपके बेटा विकास या डेवलपमेंट नहीं होगा वहाँ लोग इतना निवास नहीं करते। ये तो बिल्कुल लॉजिक सी बात है। तो हम ये कह सकते हैं कि साथियों ये जो घाटी वाला क्षेत्र है ये आपका ज्यादा डेवलप्ड है अकॉर्डिंग इनके कंपेयर में किसके, पूरे Manipur के पहाड़ी क्षेत्र के। ठीक है, चलिएगा, ये दो चीजें हो गई। यहाँ पर कारण यह कि मुख्य रूप से Meitei समुदाय के लोगों का प्रतिवास। साथियों समझिएगा कि ये जो 10 परसेंट ये जो घाटी क्षेत्र है इसमें ही आपका मूल तौर पर भैया कौन सी जनजाति निवास कर रही है, Meitei समुदाय। तो सीधी सी बात है भैया, सबसे ज्यादा आपका यहाँ पर कौन सा समुदाय, यानी कि हम ये कहते हैं इस 65 परसेंट में भी 50 से 55 परसेंट Meitei समुदाय निवास कर रहा है या Meitei समुदाय के लोग रह रहे हैं। तो जब बच्चे Manipur का जो वेल डेवलप्ड एरिया है उस पूरे एरिया में ही आपका Meitei समुदाय काम कर रहा है, तो सीधी सी बात है Meitei समुदाय ही आपका प्रमुख समुदाय यानी कि प्रमुख डेवलप्ड समुदाय या वेल डेवलप्ड कम्युनिटी आप इसे कह सकते हैं, रिचेस्ट कम्युनिटी आप इसे कह सकते हैं, पावरफुल कम्युनिटी इसे कह सकते हैं आप Manipur की और कम्युनिटी के लिहाज से। ठीक है, चलिएगा जी आगे देखिएगा, राज्य का सबसे समृद्ध समुदाय है साथियों। चलिएगा जी आगे देखिएगा कि Meitei समुदाय की मुख्य भाषा कौन सी है साथियों, मणिपुरी, जो संविधान की आठवीं अनुसूची में भी शामिल है। साथियों आप लोगों को पता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन की एट्थ शेड्यूल है उसमें आपकी भारत की बाईस ट्वेंटी टू प्रमुख भाषाएँ जिनको आपका संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया। तो ये Meitei समुदाय जो है इनकी ही भाषा है साथियों आपकी कौन सी, मणिपुरी। ठीक है ना, ये ही बोलते हैं मणिपुरी, और ये मणिपुरी भाषा बेटा आपके संविधान की एट्थ शेड्यूल में भी आपकी है। अब साथियों जो Manipur की मैंने जो आपको बताई कि जो अदर एसटी हैं, जो अदर एसटी जिनकी मैंने आपको संख्या लगभग लगभग 34 बताई थी, इनमें आपकी साथियों दो प्रमुख जातियाँ पाई जाती हैं। एक है जी आपकी कुकी और एक है साथियों आपकी नागा।
ठीक है, एक कौन सी कुकी और एक आपका नागा। ये दोनों कम्युनिटी, हम इसे ये भी कहते हैं सकते हैं कि ये दोनों कम्युनिटी हमारी साथियों क्रिश्चियनिटी को बढ़ावा दे रही है, या ये क्रिश्चियनिटी यानी कि ईसाइयत से संबंधित है या ईसाई धर्म को मानने वाली है, ये भी हम कह सकते हैं। और जो साथियों आपकी Meitei समुदाय है ये आपका हिंदू धर्म से संबंधित है। तो एक तरीके से यहां देखें हम तो यहां एक रिलीजन का भी फैक्टर आ जाता है कि दो अलग अलग धर्मों की भी बात आ गई है, दो अलग अलग समुदायों की बात आ गई है। तो साथियों जो आपके Manipur के अन्य जातियों जिनमें कुकी और नागा आपकी प्रमुख जो जातियां आई हैं साथियों, इनकी जब हम बात कर रहे हैं तो इन लोगों के मन में यह बात आई कि अगर Meitei समुदाय को एसटी में शामिल कर लिया गया, ठीक है, यानी कि अगर Meitei समुदाय को आपका शामिल कर लिया गया किसमें, एसटी वर्ग में, तो कहीं ना कहीं कुकी और नागा समुदाय के जो उनको आर्थिक लाभ या आर्थिक हित प्राप्त हो रहा है, चाहे वो Manipur सरकार हो चाहे वो केंद्र सरकार है, उन पर कहीं ना कहीं रोक लगेगी या उनके हितों का आपका भैया कहीं ना कहीं दोहन होना स्टार्ट हो जाएगा या उनके हितों की भैया कमी जोरी पड़ी पकड़ी जाएगी। तो इस कंडीशन में जो Manipur की अन्य सभी जातियां हैं वो Meitei समुदाय को इस एसटी दर्जे में शामिल करने से मना कर रही हैं कि क्योंकि Meitei समुदाय पहले से ही समृद्ध है और साथियों पॉलिटिकल स्ट्रोंग भी है। क्यों साथियों, अगर आप लोगों को पता होगा कि Manipur में जितनी भी आपकी विधानसभा सीटें हैं साथियों, Manipur की जो विधानसभा की सीटें हैं साथियों, विधानसभा में सदस्य संख्या पता है कितनी है साथियों, आपकी 60 होती है। तो इस 60 में से साथियों अब 40 के आसपास आपके Meitei समुदाय से संबंधित हैं। किससे संबंधित हैं? Meitei समुदाय से। तो यहां पर हमें क्या पता चला कि Meitei समुदाय अपने आप में साथियों पॉलिटिकल स्ट्रोंग भी है, पॉलिटिकल आपका बच्चे मजबूती भी है, तो यह भी एक कारण है साथियों। और आप लोगों को पता है कि जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा किसी शेड्यूल ट्राइब्स को और वो भी हिल एरिया में जो आपकी छूटें दी जाती है तो उनकी भी कहीं ना कहीं कमी हो जाएगी। यही प्रमुख कारण है साथियों Manipur में हिंसा का साथियों, ठीक है। तो साथियों मैं उम्मीद ये करता हूं कि आप लोगों को ये जो मैंने आपको सिंपल भाषा में आपको समझाया ये आपको सब समझ में आ गया होगा। तो साथियों ऐसी ही शानदार जानकारी के लिए आप जुड़े रहिएगा SSC Wallah YouTube channel के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।